Hello everyone, welcome to my channel. Hope you doing great. So guys, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ speaking part वन के क्वेश्चंस, ताकि जो भी आपके डाउट्स हैं इससे रिलेटेड वो सारे इरेडिकेट हो जाएं। सो गाइस, अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, शेयर करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। जो आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो है getting lost. Okay, have you ever lost your way? कहते हैं कि आपने कभी अपना वे लोस्ट किया है? तो मैंने इसका आंसर कैसे लिखा है, इट इज़ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। मैंने बोला कि एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Plethora of times I lost my way. बहुत बार, प्लेथोरा मीन्स बहुत बार मैं अपने वे को लोस्ट किया है। Because I am travel freak person, क्योंकि मुझे ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा पसंद है। ट्रैवल फ्रीक मीन्स जिस पर्सन को ट्रैवलिंग पसंद होती है उसको हम बोलते हैं travel freak person. I love to explore distinct places just only because of this happens with me. मुझे एक्सप्लोर करना डिस्टिंक्ट प्लेसेस को, डिस्टिंक्ट होता है डिफरेंट प्लेसेस को एक्सप्लोर करना बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं हमेशा ही अपने रास्ते को भूलती रहती हूँ। ठीक है, फॉर एग्जांपल दी मैंने, लास्ट सैटरडे क्या हुआ, मैं कहाँ गई थी, शिमला। वहाँ पे मैं अपनी डायरेक्शन को भूल गई थी। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है हमारा, how can you find your way when you are lost. कहते जब आप गुम हो गए हो तो आप कैसे अपने रास्ते को फाइंड आउट करते हो। तो मैंने बोला, well use of map is hard to crack for me. Map का यूज़ मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट था। Hard to crack means difficult था, क्योंकि जब कभी भी मैं इस टेक्निकल मोड का यूज़ करती हूँ अपने वे को फाइंड करने के लिए, तो मैं यूजुअली क्या हो जाती हूँ, फेल हो जाती हूँ। So once in a while, once in a while means कभी कभी, I take assistance of my near and dear one, assistance लेती हूँ अपने नियर एंड डियर वंस की। असिस्टेंस मीन्स हेल्प लेती हूँ। किसके थ्रू लेती हूँ, वीडियो कॉल के थ्रू लेती हूँ। And I ask people who are there, और मैं लोगों से रास्ता पूछ लेती हूँ जो वहाँ पर होते हैं। क्वेश्चन क्या था हमें कि अगर आप गुम हो जाते हो तो आप अपने रास्ते को कैसे फाइंड आउट करते हो। तो मैंने कहा कि मैप का यूज़ तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट था, क्योंकि जब कभी भी मैंने मैप का यूज़ किया तो मैं उसमें फ़ेल ही होती हूँ। ठीक है, लेकिन कभी-कभी मैं क्या करती हूँ, अपने नियर एंड डियर वन की हेल्प लेती हूँ। किसके थ्रू, वीडियो कॉल के थ्रू। वो मुझे बता देते हैं वीडियो कॉल के थ्रू कि मुझे किस डायरेक्शन को चूज़ करना चाहिए, और कई बार जो वहाँ पे लोग होते हैं मैं उनसे रास्ता पूछ लेती हूँ।
थर्ड क्वेश्चन है can you read map when you get lost? जब आप गुम हो जाते हो तो क्या आप मैप को यूज़ कर लेते हो? तो जैसे मैंने बोला कि मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है that read a map is not a cup of tea for me. Map को रीड करना मेरे लिए इजी नहीं है। Not a cup of tea means मेरे लिए इजी नहीं है, ठीक है, because it is not only complicated, क्योंकि मैप कॉम्प्लिकेटेड ही नहीं होता यूज़ करने के लिए, but also Herculean task to read. इसको रीड करना भी बहुत ज़्यादा हरकुलिन टास्क है। हरकुलिन मीन्स डिफ़िकल्ट टास्क है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, have you ever help someone who got lost? तो मैंने बोला yes I always show my keen interest in assistance. मैं हमेशा ही अपना इंटरेस्ट बताती हूँ असिस्टेंस। असिस्टेंस मीन्स हेल्प करने में। जब कभी भी मुझे कोई पर्सन मिलता है जिसको अपना वे फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम आती है, ठीक है, आई डेफिनेटली हेल्प हिम, मैं उसकी हेल्प करती हूँ। जैसे कि last month I went to market, मैं मार्केट गई थी, वहाँ पे क्या था, सीनियर सिटीज़न थे हु गॉट लॉस्ट, जो लॉस्ट हो चुके थे, गुम हो गए थे, along with separated from family, अपनी फैमिली से सेपरेट भी हो चुके थे, तो मैंने उनकी क्या की, हेल्प की। क्वेश्चन क्या था कि आपने कभी किसी पर्सन की हेल्प की जो गुम हो चुका है? तो मैंने बोला हाँ, मैं हमेशा ही हेल्प करने में ही बिलीव करती हूँ, मैंने बहुत बार हेल्प की है। तो जब कभी भी मुझे कोई पर्सन मिलता है जिसको अपनी फाइनल डेस्टिनेशन नहीं मिलती तो मैं उसकी हेल्प करती हूँ। इवन कि लास्ट मंथ मैं गई थी मार्केट, वहाँ पे एक सीनियर सिटीज़न थे, तो मैंने उनकी हेल्प की, मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। ये तो हो गया हमारा फर्स्ट टॉपिक। सेकंड है हमारा singing से रिलेटेड, ठीक है। singing का पार्ट है, उसमें क्या हमें बोला गया है, डू यू ऑफन सिंग, क्या आप आम तौर पर सिंग करते हो, गाना गाते हो? तो मैंने बोला यस आई डू, मैं करती हूँ। वाइल आई एम इंट्रोवर्ट, चाहे मैं इंट्रोवर्ट हूँ, इंट्रोवर्ट मीन्स वो पर्सन जिसको बातचीत करना दूसरे लोगों के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, but once in a while, once in a while means कभी कभी आई सिंग, मैं गाती हूँ। वेन एवर, जब आई एम सैड, जब मैं सैड होती हूँ या फिर मैं अपने घर में अकेली होती हूँ, तब मैं singing करती हूँ, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, when do you like to sing, आपको गाना गाना कब पसंद है?
As I already mentioned that I don't like to sing in front of the masses. मैंने बोला जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि मुझे लोगों के सामने गाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मासेस होते हैं लोग। So whenever nobody in my house, जब कभी भी मेरे घर पे कोई भी नहीं होता तब मैं यूजुअली सिंग करती हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how much time do you spend in singing every day. कितना टाइम आप singing पर स्पेंड करते हो हर रोज़? तो मैंने बोला अकॉर्डिंग टू माई पर्सपेक्टिव, मेरे पर्सपेक्टिव के according there is no any accurate time, कोई भी एक्यूरेट टाइम नहीं होता singing का। It just depend upon my mood, ये मेरे मूड के ऊपर डिपेंड है। व्हेन आई एम हैप्पी, जब कभी भी मैं हैप्पी होती हूँ तो मैं यूजुअली सिंग करती हूँ सॉन्ग को approximately for ten minutes. Ten minutes से ज़्यादा मैं singing नहीं करती क्योंकि यहाँ भी हमें उन्होंने टाइम पीरियड पूछा है, सो दैट्स वाई मैंने बता दिया ten minutes. Okay, next question है हमारा what kinds of music do you like. आपको किस तरीके के म्यूज़िक्स पसंद है? तो मैंने बोला काफ़ी तरीके के मुझे म्यूज़िक पसंद है, डिस्पैरेट होती है, different, like Hindi, English, but I am diehard fan of Punjabi बोल सकते हो, हिंदी बोल सकते हो, कोई भी बोल सकते हो। ठीक है, आप अपने टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग बोलोगे। डायर्ड फैन मीन्स आपको किस सॉन्ग्स को सुनकर मज़ा आता है, तो आप बोल सकते हो मुझे पंजाबी सुनकर मज़ा आता है, हिंदी या फिर इंग्लिश, अपने टेस्ट एंड प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग बोलो तो वो ज़्यादा बेटर होता है। Even on a constant basis मैं इन सॉन्ग्स को सुनती हूँ because these songs rejuvenate my mood from worries, क्योंकि ये जो सॉन्ग्स होती है ना इनकी वजह से जो मेरा मूड होता है ना वो रेजुविनेट होता है। रेजुविनेट मीन्स इम्प्रूव हो जाता है, किससे? वरीज से। वरीज होती है टेंशन, जो भी टेंशन्स होती हैं वो इस सॉन्ग्स को सुनकर ख़त्म हो जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है it is difficult to sing well. कहते हैं ये डिफ़िकल्ट है अच्छे से गाना, तो मैंने बोला certainly, certainly means definitely, it is not a cup of tea, हर एक के बस की बात नहीं होती। Not a cup of tea means easy नहीं है सभी पर्सन्स के लिए सिंग करना इन ए डिसेंट वे, अच्छे वे से singing करना सभी पर्सन के बस की बात नहीं होती है। सिंस इट रिक्वायर्स, क्योंकि यहाँ पे हमें ज़रूरत होती है लॉट ऑफ इंडस्ट्रियस, इंडस्ट्रियस की ज़रूरत होती है, इंडस्ट्रियस मीन्स हार्डवर्क की ज़रूरत होती है, टैलेंट की ज़रूरत होती है, प्रॉपर टोन की ज़रूरत होती है, अलॉन्ग विथ कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस की भी ज़रूरत होती है। So to answer your question, yes it is extreme Herculean to sing properly. आपके क्वेश्चन का आंसर देते हुए यस, ये मैं मानती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा हरकुलिन सिंग करना प्रॉपरली, हरकुलिन होता है डिफ़िकल्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, do you want to be a singer, क्या आप सिंगर बनना चाहते हो? तो मैंने बोला no, I would not want to be a singer, as I already mention that I don't have any quality. कहता मैं नहीं बनना चाहती हूँ क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ है मेरे में कोई भी क्वालिटी नहीं है, किससे रिलेटेड, singing से रिलेटेड, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस का कनेक्टर यूज़ किया, I am not showing much interest in singing, मैं अपना ज़्यादा इंटरेस्ट singing में नहीं शो करती हूँ। हाउ एवर का यूज़ किया कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए। I love to listen the song, मुझे सॉन्ग सुनना पसंद है लेकिन मुझे singing बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, will you take singing lesson in the future, क्या आप singing के लेसन लोगे फ्यूचर में, उन्होंने बोला। तो मैंने बोला absolutely, absolutely means yes, if I will get the opportunity, अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी लेसन्स लेने की singing के, then I will never miss the boat. Miss the boat means मैं कभी भी चांस को नहीं खोना चाहती। अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं बोट को मिस नहीं करूँगी। बोट मीन्स अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहूँगी। बिकॉज ऑफ दिस वोकेशन, इस वोकेशन के कारण, वोकेशन मीन्स इस प्रोफेशन के कारण काफ़ी लोगों की जो लाइफ है वो क्या हुई है, ब्राइट हुई है, ठीक है। जो लोग मिडिल क्लास के थे उनकी लाइफ क्या हुई है इसके साथ, ब्राइट हुई है। तो अगर मुझे अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं बोट को मिस नहीं करूँगी, ठीक है। जब भी आप कहना चाहोगे कि मैं इस चीज़ को मिस नहीं करना चाहती तो आप बोल सकते हो never miss the boat. Okay, next question हमारा, did you enjoy singing when you were a younger, जब आप यंग थे तो आप singing को इंजॉय करते थे? तो मैंने बोला yes definitely I enjoyed singing, मैं इंजॉय करती थी singing को। When I was a young, जब मैं यंग थी। Even I also use to participated in distinct sorts of competition, even मतलब साथ में साथ मैं पार्टिसिपेट किया करती थी किसमें, डिस्टिंक्ट मीन्स डिफरेंट टाइप्स के कंपटीशंस में, which were organised by my school, जो किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाते थे, मेरे स्कूल्स के द्वारा जो कंपटीशन किए जाते थे उस, उसमें मैं पार्टिसिपेट भी किया करती थी जब मैं यंग थी। So singing gave me happiness, singing मुझे हैप्पीनेस दिया करती थी, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा picnic के बारे में। इसमें हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, did you go on a picnic when you was a child? आप picnic पर जाया करते थे जब आप चाइल्ड थे? तो मैंने बोला yes, when I was a child, जब मैं चाइल्ड थी, I use to go on a picnic, मैं picnic पर जाया करती थी। इधर with my kith and kin, जहाँ तो किसके साथ, किथ एंड किन के साथ, किथ एंड किन मीन्स रिलेटिव्स के साथ और जहाँ फिर फैमिली मेम्बर्स के साथ। It was really good experience for me, वो मेरे लिए एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था जब मैं जहाँ तो अपने रिलेटिव्स के साथ या फिर अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ कहाँ पे जाती थी, picnic पर जाती थी। Okay, how often do you go on a picnic, कितनी बार आप जाते हो picnic पर? तो मैंने बोला एज वी नो दैट, जैसे हम सभी को पता ही है कि कोविड नाइन्टीन जियोपार्डी हुआ है, जियोपार्डी मीन्स स्प्रेड हो चुका है वर्स लेवल पर पूरी दुनिया में, all over the world. It is very challenging, ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग है हमारे लिए picnic पर जाना। वाइल्स्ट कॉन्ट्राडिक्ट किया वाइल्स्ट का यूज़ करके, once in a while, once in a while means कभी कभी, आई गो मैं जाती हूँ, by taking proper precautions about pandemic, इस पैंडमिक की प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ मैं picnic पर जाती हूँ। पहले मैंने बोला कि जैसे हमें पता ही है कि कोविड नाइन्टीन क्या हो चुका है, स्प्रेड हो चुका है, तो हमारे लिए चैलेंजिंग है। वाइल्स का यूज़ करके कॉन्ट्राडिक्ट किया कि कभी-कभी मैं जाती हूँ लेकिन प्रिकॉशंस को प्रॉपरली फॉलो करती हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, where do you go on a picnic, आप कहाँ पे जाती हो picnic पर? ठीक है, अगर आप picnic पर जाना चाहते हो तो आप कौन सी प्लेस को चूज़ करते हो? Actually there is no any fix place where I go on a picnic. तो मैंने बोला इसकी कोई भी फिक्स प्लेस नहीं है जहाँ पे मैं picnic पर जाती हूँ। मोर ओवर का कनेक्टर यूज़ किया और इलेबोरेट करने के लिए, इट इज़ इंटायरली, ये पूरा किसके ऊपर डिपेंड होता है, not only on my mood, mood पर नहीं, but also on people who go with me. Place को चूज़ करना मेरे मूड के ऊपर ही नहीं, जो लोग मेरे साथ जाते हैं उसके ऊपर भी डिपेंड होता है, तो इसकी कोई भी फिक्स प्लेस नहीं है। फॉर इंस्टेंस का यूज़ किया एग्जाम्पल को डिफाइन करने के लिए, if I am with my family, अगर मैं फैमिली के साथ होती हूँ, I go to Out of my state. तो मैं स्टेट से भी बाहर जाती हूँ picnic को सेलिब्रेट करने के लिए। वाइल्स्ट का यूज़ किया मैंने। अगर मैं फ्रेंड्स के साथ होती हूँ तो मैं नियर बाय प्लेस पर ही सेलिब्रेट कर लेती हूँ picnic को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the difference between picnic and cooking at home? क्या डिफरेंस है picnic के फूड में और घर के खाने में, क्या डिफरेंस है वो हमने बताना है। ठीक है, तो मैंने बोला to be honest. To be honest means ईमानदारी से बोलूँ, there is a tremendous difference between home meals and even picnic food. मैंने बोला बहुत ज़्यादा, ट्रीमेंडियस होता है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस है घर के खाने में और picnic के फूड में। पहला क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल मीन्स पहला, कुकिंग एट होम, घर पे खाना बनाती हैं जो हम, नाइदर इंडल्ज, इसमें ना तो इंक्लूड होता है, इंडल्ज मतलब इंक्लूड होता है एनी प्रिजर्वेटिव्स, इसमें कोई भी केमिकल्स नहीं डालते हम लोग, और नॉर आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस, और जो आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस होती है वो भी इसमें हम नहीं डालते हैं। किसमें, जो खाना घर पे बनता है। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा home food burgeoning immunity instead of putting deleterious impacts. इसके अलावा जो होम फूड होता है वो बर्जनिंग करता है, बर्जनिंग मीन्स इंक्रीज करता है इम्यूनिटी को, इसके डिलीटेरियस इम्पैक्ट्स नहीं होते हैं। डिलीटेरियस मीन्स बुरे प्रभाव इसके नहीं होते हैं, किसके, होम फूड में, क्योंकि इसमें हमारे पास कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं होता, कोई आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस नहीं होती, और इसके साथ इम्यूनिटी क्या होती है, इंक्रीज होती है। ऑन द अदर हैंड, दूसरी साइड, picnic फूड इधर स्पाइसी और नॉट प्योर। जो picnic फूड होता है वो एक तो स्पाइसी बहुत ज़्यादा होता है और वो प्योर भी नहीं होता। बिल्कुल सही बात है ना, ऐसे ही होता है। डेली लाइफ से रिलेटेड आइडियाज़ हैं। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे कि मैंने किस वे से आंसर्स को इलाबोरेट किया है। अगर आप लोग चाहते हो इसका स्क्रीनशॉट क्लिक करना तो आप कर सकते हो, आप इजीली स्क्रीनशॉट को क्लिक कर सकते हो। इजी आइडियाज़ हैं, आप इजीली लर्न कर लोगे। अगर आप इसको फॉलो करते हो ना तो आई एम डैम श्योर आप easily 7.5 plus band score get करोगे। ओके, ये हमारा सेकंड स्टार्ट हो चुका है singing का।
सो गाइस, इस चैनल को सपोर्ट की ज़रूरत है, सो ज़रूर सपोर्ट करो शेयर कर कर। और गाइस मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर फीडबैक दिया करो कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। ओके, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में बहुत सारी मेहनत लगती है, सो डेफिनेटली फीडबैक तो मिलना चाहिए और ज़रूर शेयर करो। ये हो गया हमारा last question. Okay guys, so I hope आप लोगों ने अच्छे से स्क्रीनशॉट को क्लिक कर लिया होगा। So thank you for watching my video once again.